हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका अपने चैनल Commerce guruji पर। और आज हम स्टार्ट करने वाले हैं आपका जो चैप्टर चल रहा था पूनम गांधी की लेटेस्ट एडिशन से evolution and fundamental of business. मैं भी कोशिश करूंगा ये इसका लास्ट पार्ट हो, ये चैप्टर इस वीडियो में ख़त्म हो जाए। इसके ऊपर का मैंने आपको पढ़ा दिया था, अभी तक आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में आपको सारी लिंक मिल जाएगी। प्लस डिस्क्रिप्शन में आपको मेरा व्हाट्सएप नंबर, मेरा Instagram ID, Telegram channel, Facebook ID सब मिल जाएगा, वहाँ जाके आप सपोर्ट कर सकते हैं। थोड़ा जूम कर लेता हूँ ताकि आपको अच्छे से देखें। चलिए देखो, commerce. Commerce refer to all those activity which help directly और indirectly in the distribution of goods to the ultimate consumer. Commerce क्या होता है? वो सारी एक्टिविटी जो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली आपकी मदद कर रही है गुड्स को बांटने में, किसको? अल्टीमेट कंज्यूमर, यानी कि उसका सही यूज करने वाला उपभोक्ता। There will be no use of producing goods unless and until these goods reach the ultimate consumer. उन गुड्स का बनाने का कोई फायदा नहीं है जब तक वो कंज्यूमर तक ना पहुंचे। Goods are produced at one place and consumer are scatter at different places. Goods बन एक जगह रहे हैं लेकिन उनको इस्तेमाल करने वाले जो कंज्यूमर है वो अलग-अलग जगह फैले हुए हैं। The consumer are not aware of what kind of goods are produced by the manufacturer. Consumer को पता ही नहीं है कि जो मैन्युफैक्चर है वो किस किस तरह के गुड्स बनाता है। गुड्स जो बनाए जाते हैं वो लार्ज क्वांटिटी में बनाए जाते हैं लेकिन मांगे स्मॉल क्वांटिटी में जाते हैं। इन सभी प्रॉब्लम को देखते हुए जो कंज्यूमर है, कॉमर्स है, वो प्लेस की दिक्कत, नॉलेज की दिक्कत, स्टोरेज की दिक्कत को सॉल्व करती है। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं फंक्शन ऑफ कॉमर्स, और इसको आप role of commerce, trade and auxiliary to trade कह सकते हैं। इसका मतलब क्या है, जो कॉमर्स में होता है वही सेम एड्स टू ट्रेड में होता है। देखो सबसे पहला, help in removing the hindrance of person. Hindrance यहाँ का मतलब problem. A large variety of goods are produced by a group of person called producer. बहुत सारी मात्रा में गुड्स को बनाया जाता है। कौन बनाते हैं? प्रोड्यूसर बनाते हैं। These goods are produced for another group of person called consumer. ये गुड्स जो बनाए जाते हैं वो एक दूसरे ग्रुप के लिए बनाए जाते हैं। कौन होते हैं वो? कंज्यूमर होते हैं। इनके बीच में कोई डायरेक्ट रिलेशन नहीं है, प्रोड्यूसर के बीच में और कंज्यूमर के बीच में कोई डायरेक्ट रिलेशन नहीं है। एक ट्रेड सेगमेंट है जो कॉमर्स क्रिएट करता है प्रोड्यूसर और कॉमर्स के कंज्यूमर के बीच में, यानी कि एक लिंक है जो प्रोड्यूसर और कंज्यूमर को जोड़ती है आपस में, उसको हम कहते हैं commerce. Traders help in exchange of goods और service from the producer to consumer and hence remove the hindrance between producer and consumer. जो ट्रेडर्स होते हैं जो गुड्स को प्रोड्यूसर से कंज्यूमर तक पहुंचाने का काम करते हैं वो हमारी कॉमर्स का काम है। सेकंड है help in removing the hindrance of place.
Goods are produced at one place whereas consumer are scatter in different corner of the country. Goods बन रहे हैं यहाँ पर, लेकिन उनको यूज करने वाले जो कंज्यूमर है वो देश के अलग-अलग हिस्सों में बैठे हुए हैं। There is a place gap between the producer and consumer. तो प्लेस का गैप हो जाता है। प्रोड्यूसर है आगरा का, कंज्यूमर दिल्ली, मुंबई, हरियाणा, अलग-अलग जगह है। The transport segment of commerce help in removing the place gap. जो ट्रांसपोर्ट सेगमेंट होता है, सामान को एक जगह से दूसरे जगह पहुँचाने का काम जो होता है ट्रांसपोर्ट की सुविधा, वो कॉमर्स की ये सुविधा, ये जो दिक्कत होती है उसे ख़त्म करती है। The transport moves good from the place of production to the market which are easily access by the customer. Transport क्या करता है, जहां पे गुड्स प्रोड्यूस हो रहे हैं वहां से उन गुड्स को उठाकर उस मार्केट में पहुंचा देता है जहां से कंज्यूमर के लिए गुड्स को लेना काफी इजी रहे। Thus transport is essential for buying and selling of goods. इसीलिए ट्रांसपोर्ट बहुत ज़रूरी है गुड्स एंड सेलिंग को बाय करने में। ये एक कॉमर्स का इंपॉर्टेंट फंक्शन है। फिर है आपका helps in removing the hindrance of time. Some goods are produced in a particular season and only but are demanded throughout the year. कुछ गुड्स बनते तो कुछ सीजन है लेकिन पूरी साल उसकी डिमांड रहती है, जैसे wheat, rice, pulses. On the other hand some goods are produced throughout the year but are demanded in a particular season. कुछ गुड्स ऐसे होते हैं जो पूरे साल बनते रहते हैं लेकिन उनकी डिमांड किसी सीजन में आती है। So there is a time gap between the production and consumption. तो आपको दिख रहा होगा यहाँ बीच में टाइम गैप हो रहा है प्रोडक्शन और कंजप्शन के बीच में, जब आप गुड्स को बना रहे हो और जब गुड्स को यूज किया जा रहा है। The goods need to be kept safe and fresh during this time gap. अब जो गुड्स हैं उनको हमें फ्रेश रखना, सेफ रखना बहुत ज़रूरी है इस टाइम गैप के बीच में। Ware housing segment of commerce, तो जो हमारे कॉमर्स का वेयर हाउसिंग कंसेप्ट है, गोदाम का कंसेप्ट है, वो क्या करता है, वो हेल्प करता है इस प्रॉब्लम, जो टाइम गैप की प्रॉब्लम आ रही है उसे सॉल्व करने में। The goods can be kept safely in the warehouse till they are demand the market. तो आप अपने गुड्स को गोदाम में जब तक रख सकते हैं जब तक कि उसकी डिमांड नहीं आ रही। Various type of warehouses are constructed and according to the requirement goods are kept in these warehouse. अलग-अलग तरीके के वेयर हाउस बनाए जाते हैं और जिस तरीके से आपको रिक्वायरमेंट है आप उस तरीके से गोदाम बना सकते हैं। जैसे एग्जाम्पल है, जो पेरिशेबल गुड्स होते हैं, खराब होने वाली चीज़ें होती हैं, उन्हें हम कोल्ड स्टोरेज में रखते हैं। इनफ्लेमेबल जो गुड्स होते हैं उन्हें फायर प्रूफ, यानी कि जो जलने वाले गुड्स होते हैं उन्हें फायर प्रूफ वेयर हाउस में रखते हैं, etcetera. Help in removing the hindrance of exchange. The goods and service produced by the manufacturer are sold to buyer in exchange of money. जो goods and service है जो मैन्युफैक्चर ने बनाई है वो बेची जाती है प्रोड्यूसर को या बायर को मनी के बदले में। The common medium of exchange यहाँ पे क्या है, मनी है। तो जो बैंकिंग की सुविधा होती है कॉमर्स की, the bank help the buyer and the seller in making and collecting payment. तो बैंक मदद करता है बायर और सेलर की ताकि वो पेमेंट रिसीव कर सके या पेमेंट कर सके। Now businessman can send money from one place to other. अब एक बिजनेसमैन एक जगह से दूसरी जगह पैसा भेज सकता है बैंक ड्राफ्ट से, चेक से। Banks are also financing businessman by granting them loan. जो बैंक होती है वो बिजनेसमैन की मदद करती है उन्हें लोन देकर, क्रेडिट क्रेडिट फैसिलिटी देकर। Bank are helping in external trade. अब एक्सटर्नल ट्रेड में जब हम अपनी कंट्री से बाहर ट्रांजेक्शन करते हैं तो वहाँ पे बैंक हमें लेटर ऑफ क्रेडिट देती है, वो हम आगे वाले चैप्टर में पढ़ेंगे क्या होता है letter of credit. Help in removing the hindrance of risk. अब there are different type of risk which a businessman has to face. बहुत सारे रिस्क होते हैं जो बिजनेसमैन को फेस करने होते हैं। The insurance branch of commerce help in removing the hindrance of risk. जो इंश्योरेंस ब्रांच होती है Commerce की, वो इस दिक्कत को ख़त्म करने में हमारी मदद करती है। वो आपका जो नुकसान होता है गुड्स का उसमें कंपनसेशन देती है। Insurance company agree to undertake to make good the loss suffered by the businessman. Insurance company agree होती है कि आपके जो गुड्स हैं इनमें जो लॉस अगर आपका हो जाता है, जल जाए, चोरी हो जाए, बाढ़ वगैरह आ जाए, उससे हम आपको रिकवरी करवा देंगे। ये कॉमन टाइप ऑफ रिस्क होते हैं जो इंश्योरेंस कंपनी कवर करती है। डैमेज ऑफ गुड्स, रास्ते के बीच में गुड्स खराब हो गए, स्टोरेज से खराब हो गए, आग लग गई, पानी पड़ गया, उसकी वजह से जो घाटा होता है तो वो इंश्योरेंस कंपनी आपका कवर करती है। Help in removing the hindrance of knowledge. Generally the consumer and the buyer are unaware about the new goods produced by the manufacturer. Basically जो बायर होता है उसे नहीं पता कि मैन्युफैक्चरर ने कौन सा नया गुड्स बनाया। As there is no direct communication between the manufacturer and the ultimate consumer, क्योंकि जो बायर है और जो मैन्युफैक्चरर है वो आपस में बात तो कर नहीं रहे, फेसबुक पे फोटो डाल दी, मौज कर दी, आग लगा दी, नहीं, ऐसा नहीं कर रहे। तो इनके बीच में जो एडवर्टीजमेंट है यानी प्रचार है, विज्ञापन है, वो एक बहुत बड़ा मेन रोल प्ले करता है Commerce का, ताकि आपको मालूम रहे कि जो मैन्युफैक्चरर है वो कौन-कौन से नए गुड्स मार्केट में लाने वाला है। For example, everyone know that I nine is the latest microprocessor of computer because of advertisement. क्योंकि एग्जाम्पल दे रखा है कि भाई सबको मालूम है कि जो इंटेल का आई नाइन है वो इस समय लेटेस्ट माइक्रो प्रोसेसर है कंप्यूटर में, और किसकी वजह से मालूम पड़ा आपको? एडवर्टाइजमेंट की वजह से। अब बात करते हैं हमारी क्लासिफिकेशन ऑफ Commerce. Commerce को दो कैटेगरीज में बांटा गया है, ट्रेड और aids to trade. Aids to trade को आपको अभी नहीं पढ़ना, क्योंकि जो आपने Commerce में पढ़ा था ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन की सुविधा, बैंकिंग एंड फाइनेंस की सुविधा, इंश्योरेंस की सुविधा, वेयर हाउस की सुविधा, ये सारी सुविधा इसमें आती है। तो जो Commerce का एंट्रेंस वाला पोर्शन पढ़ा है वही आपका एड्स टू ट्रेड हो जाएगा। अब ट्रेड क्या है? Trade is an integral part of commerce, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है हमारा Commerce का। It refers to buying and selling of goods and service. The trade segment of commerce brings together the manufacturer and the consumer. Goods को खरीदना बेचना हमारा क्या कहलाता है? ट्रेड कहलाता है। Traders act as a link between the manufacturer and the consumer. जो ट्रेडर होते हैं वो एक लिंक की तरह काम करते हैं मैन्युफैक्चरर और कंज्यूमर के बीच में। In the absence of trader, the manufacturer will have to search for consumer and the consumer will have to search for manufacturer. अगर ट्रेडर नहीं होंगे गुड्स एंड सर्विस को खरीदने बेचने वाले, तो मैन्युफैक्चरर को ढूंढना पड़ेगा कंज्यूमर कहाँ है और कंज्यूमर को ढूंढना पड़ेगा मैन्युफैक्चरर कहाँ है। ट्रेड दो तरह की होती है, इंटरनल ट्रेड और एक्सटर्नल ट्रेड। जब हम अपने इंडिया टू इंडिया में ही सामान को बेच रहे हैं तो वो हमारा इंटरनल ट्रेड है, और जब हम आउट ऑफ कंट्री बेच रहे हैं तो हमारा वो एक्सटर्नल ट्रेड है। Internal trade refers to buying and selling of goods और service within the geographical boundary of a country. अपने इंडिया के अंदर ही अंदर हम गुड्स को खरीद रहे बेच रहे हैं तो वो इंटरनल ट्रेड कहलाता है या होम ट्रेड कहलाता है। इंटरनल ट्रेड में गुड्स एंड सर्विस को खरीदा जाता है और बेचा जाता है अपनी कंट्री की करेंसी के हिसाब से। इंटरनल ट्रेड में दो टाइप होते हैं, होलसेल ट्रेड और रिटेल ट्रेड। होलसेल ट्रेड यानी थोक में जो इंसान खरीदता है, बल्क में खरीदता है। It refers to buying and selling of goods and service in large quantity. ऐसे इंसान जो बल्क में सामान खरीदता है मैन्युफैक्चर से और बल्क में ही बेचता है रिटेलर्स को, उन्हें हम कहते हैं wholesaler. The wholesaler buy goods directly from the manufacturer and sell these good to the retailer. जो होलसेलर होता है वो बल्क में मैन्युफैक्चर से सामान खरीदता है और वो रिटेलर्स को बेचता है। जनरली जो होलसेलर होता है वो एक वन लाइन ऑफ प्रोडक्ट में स्पेशलिस्ट होता है, यानी पूरा का पूरा मेडिकल का सामान, पूरा का पूरा कपड़ों का सामान, पूरा का पूरा ग्रोसरी का सामान, इस तरीके से वो लार्ज मात्रा में स्टॉक को मेंटेन करता है। He buy good for cash from manufacturer and sell on cash to retailer. वो नगद माल खरीदता है मैन्युफैक्चर से और रिटेलर्स को कभी-कभी उधार प्रोवाइड कर देता है। A large amount of capital is required in wholesale trade. आपको काफ़ी ज़्यादा मात्रा में पैसा चाहिए अगर आप होलसेल ट्रेड करना चाह रहे हैं। Retail trade, it refers to buying and selling of goods and service in small quantity. जब आप कम कम मात्रा में सामान को खरीद रहे हो, बेच रहे हो, तो आप रिटेलर हो। The retailer buy goods from the wholesaler and sell this good to the ultimate consumer. Retailer जो गुड्स है वो होलसेलर से खरीदता है और आपको बेचता है। External trade, it refers to buying and selling of goods and service beyond the geographical limit of the country. अपनी कंट्री से बाहर हम गुड्स को खरीद रहे बेच रहे हैं, उसको हम कहते हैं external trade. It is also known as trade between two और मोर कंट्री। एक या एक से ज़्यादा, दो या कम से कम तीन कंट्री में आपस में इंपोर्ट एक्सपोर्ट हो रहा है, उसको हम कहते हैं external trade. External trade market में काफ़ी बड़ा टर्म है। External trade enable the businessman to use the resource of their country in a competitive way. External trade businessman को ये ऑप्शन देता है कि वो अपने देश के रिसोर्सेज बाहर के देश में जाके बेच सके। उनके रूल्स एंड रेगुलेशन होते हैं भाई बहुत सारे, लाइसेंस के, कस्टम क्लियरेंस के। एक्सटर्नल ट्रेड तीन टाइप का होता है, एक्सपोर्ट, इंपोर्ट और एंटरपोर्ट। एक्सपोर्ट का मतलब होता है it refer to sale of goods to a foreign country. जब हम विदेश में सामान बेच रहे हैं उसे हम एक्सपोर्ट कहते हैं। इंपोर्ट का मतलब जब हम बाहर से सामान खरीद रहे हैं, और एंटरपोर्ट का मतलब होता है जहां पर हम एक कंट्री से सामान खरीद रहे हैं और दूसरी कंट्री को सामान बेच रहे हैं, यानी जिसमें तीन कंट्री इन्वॉल्व होती हैं। Entrepot, it refers to import of goods for the purpose of export, यानी कि आपने किसी दूसरी कंट्री से गुड्स इसीलिए खरीदी हैं कि किसी तीसरी कंट्री को आप बेच सको, उसे हम कहते हैं एंटरपोर्ट। एड्स टू ट्रेड को आपको नहीं करना क्योंकि ये सारी वही चीज़ें हैं जो अभी आपने कॉमर्स में पढ़ी हैं, ठीक है ना। तो जो हिंड्रेंस वाला था, advertisement, transport, communication, warehousing, banking, वही चीज़ होती है।
फिर है आपका business risk. Business risk refer to the probability of loss और inadequate profit due to uncertainty और unexpected event which are beyond control. Business risk का मतलब होता है कि कुछ ऐसे लॉसेस जो शायद हो सकते हैं, या आपको प्रॉफिट कम हो, या कुछ अनसर्टेनिटी की वजह से, कुछ अनएक्सपेक्टेड की वजह से जो आपके कंट्रोल में नहीं है। In simple word we can say business risk mean a chance of incurring losses और लेस प्रॉफिट देन एक्सपेक्टेड। अपने सिंपल वर्ड्स में कहा जाए तो बिजनेस रिस्क का मतलब है लॉस होने के चांसेस या आपको उतना प्रॉफिट नहीं होगा जितना आपने उम्मीद लगा रखी है। For example, demand for a product may decline due to change in taste and preference of the customer और due to change in fashion और due to change in competitive policy. अगर आप किसी प्रोडक्ट को बेच रहे हो तो उसकी डिमांड कम हो सकती है, हो सकता है उसको लोगों ने, अ, टेस्ट एंड प्रेफरेंसेस की वजह से चेंज कर दिया हो, या हो सकता है उसका फैशन आउट हो गया हो, या हो सकता है अपने जो आपके विरोधी हैं, आपके कॉम्पिटिटर हैं, उन्होंने अपनी पॉलिसी में कुछ चेंज कर लिया हो। These factor can not be control by the businessman, और ये जो फैक्टर है वो आपके कंट्रोल के बाहर है, ठीक है ना। नेचर ऑफ बिजनेस रिस्क क्या होता है? सबसे पहला है business risk arises due to uncertainty. Business risk कैसे आता है? Uncertainty. Uncertainty means when you are not sure of what is going to happen in future. आपको नहीं पता कि आपकी शादी किससे होगी। अरे सर शादी की बात सुनते बच्चे खुश हो जाते हैं, नहीं बच्चों, अनसर्टेनिटी का मतलब क्या है कि आप फ्यूचर के बारे में श्योर नहीं हो कि कल को क्या हो जाए। Common example of uncertainty are change in demand, जैसे डिमांड में चेंज हो जाना, गवर्नमेंट की कोई पॉलिसी में चेंज हो जाना, तकनीक में चेंज हो जाना, ये अनसर्टेनिटी होता है। और इन अनसर्टेनिटी की वजह से क्या अराइज होता है? रिस्क अराइज होता है। Risk is an essential part of every business. Her business में रिस्क तो होता ही होता है। Risk is an important characteristic of business. Her business में रिस्क होता ही होता है, तो एक इंपॉर्टेंट फीचर है। No business can avoid risk, although degree of risk may vary. कोई भी बिजनेस रिस्क को अवॉइड नहीं कर सकता, लेकिन वरी होता है। वरी यानी कि किसी को ज़्यादा किसी को कम। Risk can be reduce but can not be eliminated. Risk कम किया जा सकता है लेकिन एलिमिनेट नहीं किया जा सकता, हटाया नहीं जा सकता। Degree of risk depend upon the nature and size of business. और रिस्क की जो डिग्री है वो डिपेंड करती है कि हमारे बिजनेस का नेचर क्या है, हमारे बिजनेस का साइज क्या है। The degree of risk depend upon the type of business. For example, a business involved in fashion item bear more risk as compared to business involved in standardized goods. यानी कि अगर आपका बिजनेस बड़ा लेवल का है तो आपको ज़्यादा रिस्क है, कम लेवल का है तो आपको कम रिस्क है। Profit is the reward for bearing the risk. Businessmen earn profit because they are bearing risk. No risk, no gain. No pain, no gain. इस तरीके से भाई बिजनेसमैन रिस्क लेते हैं और उसके बदले उनको रिवॉर्ड मिलता है प्रॉफिट का। नो रिस्क नो, अगर आपको ज़्यादा रिस्क लेना है ज़्यादा प्रॉफिट होगा। And entrepreneur bear risk with the expectation of earning profit. जो एंटरप्रीनियर है, जो बिजनेसमैन है, वो रिस्क इसीलिए लेता है कि शायद उसे ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट हो जाए। कौन कौन से कॉजेज़ हैं जिनकी वजह से हमें बिजनेस रिस्क होता है? सबसे पहला दे रखा है नेचुरल कॉजेज।
Nature is an independent phenomena and human beings have no control over it. जो नेचर है, बाढ़ आ गई, भूकंप आ गया, सुनामी आ गई, ये आपके कंट्रोल में नहीं होता। एग्जाम्पल दे रखे हैं। Affect a business a lot and can result in heavy loss. इनकी वजह से जो आपको नुकसान हो रहा है वो आपका कौन सा कॉज है? नेचर कॉजेस है। Human causes. Human cause are relate to a chance of loss due to human being और एम्प्लॉय ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन। आपकी कंपनी के जो एम्प्लॉयज हैं उन्होंने आपके संग गद्दारी कर दी, उन्होंने आपके संग बेवफाई कर दी, उन्होंने आपके बिजनेस के सीक्रेट किसी कॉम्पिटिटर को बता दिए, कोई राज कॉम्पिटिटर को बता दिए, इसकी वजह से जो आपको नुकसान हुआ वो हमारा क्या होता है? Human causes. फिर है आपका इकोनॉमिक कॉजेज। इकोनॉमिक कॉजेज क्या है? Economic causes are related to chance of loss due to change in market condition. Market की जो कंडीशन है उसमें बदलाव होने की वजह से आपको जो रिस्क है, आपकी जो कमी आ रही है, घाटा हो रहा है, उसको हम कहते हैं economic causes. There can be a price fluctuation in the market. Price घटती बढ़ती रहती है, फैशन चेंज होता रहता है, टेस्ट एंड प्रेफरेंस चेंज होता रहता है, कस्टमर की डिमांड चेंज होती रहती है। There can be change in the degree of competition. Competition की डिग्री में भी चेंज होता रहता है। All these have a direct impact on the earning of the business, और इनका डायरेक्टली इंपैक्ट होता है हमारे बिजनेस की अर्निंग में। Even change in government policy affect the business और अगर गवर्नमेंट भी अपनी कोई पॉलिसी को चेंज करती है तो उसका भी सीधा सीधा इंपैक्ट हमारे बिजनेस में पड़ सकता है। यहाँ पे एग्जांपल दे रखा है 1971 में when Janata government came in the power, Coca Cola company and many other foreign company were sent back from India. जब 1971 में जनता गवर्नमेंट आई थी तो उन्होंने कोका कोला कंपनी और काफ़ी अदर फॉरेन कंपनी को इंडिया से बाहर भेज दिया था। Physical causes, all the causes which result in damage of asset. ऐसे सारे रीजन जिसकी वजह से आपकी एसेट्स में कमी आएगी, आपकी एसेट में बर्बादी होगी, वो हमारे क्या है? फिजिकल कॉजेज। जैसे कि तकनीक में चेंज आ गया, इसकी वजह से क्या हो जाएगी, हमारी मशीन आउटडेट हो जाएगी, हमें ओल्ड तकनीक का इस्तेमाल किया जा-, करना पड़ेगा। मैकेनिकल डिफेक्ट आ गया, उसकी वजह से भी हमारी एसेट्स पर डैमेज हो जाएगा। एक्सीडेंट हो गया, एम्प्लॉय के, एम्प्लॉय से कुछ गलत हो गया मशीन पर, तो मशीन का ही नुकसान है। तो ये सारी चीज़ें हमारी फिजिकल कॉजेज़ का हिस्सा है। तो यहाँ पर आपका ये जो फर्स्ट चैप्टर है, जैसा कि हमें उम्मीद थी, ख़त्म हो गया है। अगले पार्ट में हम स्टार्ट करेंगे आपका चैप्टर सेकंड, जो कि है आपका शायद फॉर्म्स ऑफ बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन है। कौन सा चैप्टर है? फॉर्म्स ऑफ बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन ही है। तो अगली वीडियो में हम इस सेकंड चैप्टर को देखेंगे। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करेगा, शेयर जरूर करेगा, और चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you so much, love you all.